आप सब मैं अपने चैनल आस्ता बीटी कितब से आपका बहुत बहुत श्रागत करती हूं आज मैं आपके लिए इसकिन वाइटनिंग एक ट्रीटमेंट लेकर आई हूं जो आप घर में आसानी से कर सकते हैं उसके लिए हमें चाहिए कोलगेट यह वाइट बेस वाला होना चा इसके बाद यह नीमभू है इसे दो से तीन चम करस है इसमें अगर आपको नीमभू सूट नहीं करता है तो आप टमाटर करस भी ले सकते हैं इसको हम इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखे फ्रेंट कितना अच्छा यह हो गया है बिल्कुर स्मूथ पेस्ट इसका बन गया है अब हम इसे अपने हाथों पर जहां जहां हमारे हाथ ब्लैक रहते हैं या कोहनी हमारी ब्लैक रहती है इसको हम इस तरह से पूरे हाथों पर अप्लाई कर लेंगे हमारे अंडर आंस भी काले रहते तो वहां पर भी हम इसे अप्लाई कर सकते हैं इस तरह से इसको हम फेस भी अप्लाई कर सकते हैं पर वहां पर आपको इसे सी 10-15 मिनट ही रखना पड़ेगा और जिनकी सेंस्ट्री स्किन है वह भी अप्लाई कर सकते हैं जब हम इसे लगाते हैं तो यह भूत ही ठंडड़़ण कूलिंग सा एफेक्ट देता है इसको हम इस तरह से मस पहम मेशाज करते रहें थोड़ा थोड़ा सा सा 5-5 मिन तक और फिर हम इसको इसी तरह से छोड देंगे इसे यह 15-20 मिनट तक इसी तरह से रखे रहेंगे अब यह देखें मेरा 15-20 मिनट हो गया है यह सूख गया है अब इसको हम धीरे-धीरे मसाज करके गीला कर लेंगे फिर से आपकी अगर गर्दन काली है तो गर्दन पे भी हम इस लेट को लगा सकते हैं आप फर्खुदी देखेंगे हपते में आप इसे एक बार ज़रूर ट्राइ करें आपकी जितने भी ब्लैक है जाएगा आपको मैं अभी दिखाती है इसको करके आपके पास टाइम नहीं है पाला जाने का तो आप घर में यह जल्दी से कर सकती है इसको और आपकी स्किन देखेंगे कि कि इतना शाइन कर रहा है इस तरह से हम इसको धीर दे फिर से मसाज करेंगे अब मैं अपना हाथ दोल के आपको दिखाती हूँ अब मैं अपना हाथ दोलिया है देखे आपको खुर्ब भर को दिख रहा होगा मेरे दोनों हाथों में यह बिल्कुल साफ और बिल्कुल शाइनिंग लग रहा है इसको करने के बाद हमारी स्कीन थोड़ी ड्राय हो जाती है तो हम थोड़ा सा इस पर अपना क्रीम या यह अलोवेरा जल लगा लेंगे तो इसकीन हमारी थोड़ी मुलायम हो जाएगी और खिची खिची नहीं लगेगी फेस पर जब आप अपलाई करेंगे इसे तो आपको देखेंगे कि बिल्कुल ठंडी ठंडी से एक अन्भूती होगी देखिए फ्रेंट आप खुब फरक देख सकते हैं मेरे दोनों हाथों में कितना साफ हो गया आप इसे जरूर ट्राई करें एक बार फिर आपको अगर पसंद आए तो कमेंट करके मुझे जरूर बताएं कि आपको कैसा लगा ये अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू